Hello listeners, 91.2 MHz की रेडियो तरंगों बर आप सुन रहे हैं उत्तराखन मुक्तिवसी विद्यालाई का कम्यूनिटी रेडियो, Hello Haldwani तो यंग Haldwani कारिक्रम लेकर आप सब के सामने हाजे रहे हैं हमारे साथ एक बहुती प्यारी सी बच्ची बच्ची नहीं कहेंगे 10th क्लास में पढ़ने लगए हैं तो बच्ची आज कर बढ़े हो जा रहे हैं निस्था इसमक्त हमारे साथ मौजूद है 10th क्लास में पढ़ती है वुडप्रिच भीमताल में और बहुत सी बाते हैं आज निस्था से करेंगे कि जो हमारी यंगर स्ट है, तीन-एज की जो हमारी पीड़ी है वो किस-किस तरह से सोच रही है क्या हुँकि एम्स एं और कैसे वो दुणिया को देख आई है अपने समाज के तमाम सारे मुंदों को देख रही हैं इस पर आज हम निस्टा को हमने पकड़ लिया है, निस्टा अजुत रखन मुक्ति विस्विद्यालाई में आई है अपनी पापा के साथ में, ड्र. असुतो जी के साथ में, तो निस्टा बहुत वेलकम है रेडियो सेशन में आपका, थैंक यू, हम तो चाहते हैं कि आप जैस पर लेखन, बोलने का और कई सारी लेंगविजेचा आप लोगम को आती है, क्या लगता है आपको सबसे बले यह पूस्ति उपको पूस्तियूं कि अज की ज्रूरी है आज की जैसे बहुत सब्स्तियूरी लगता है, मतलब जैसे आगे जा का एपको कहीं जोब कर्याब करी इसमें तो मतलों किया पढ़ाई से ही वो नहीं चलता अपके टाइम पर तो कम्यूनिकेशन स्किल्स को बहुत तुरूरी है बिल्कुल और इसके साथ तुमाम सारे सोचल इस्यूज पर आप लोग कुछ सोचते हो कभी अगवार पढ़ते हो आप कभी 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 पढ़ते हो कौंसा निवच पर पढ़ते हो दैन्क चागरें तु क्या लगता है क्या पढ़ते हो एडिटॉरियल कभी पढ़ा कभी मतलत क्या हो रहा है दुनिया में कहीं कोई युद्ध चल रहा है कहीं कोई भूकम पाया इससे आप लोग अवेर रहते हो तो उसके रीजन्स वर जानने चाहिए कि क्यों आया इतना बड़ा इतनी बड़ी तबाही क्यों हुई किस तरह का कंस्ट्रक्शन्स था तुर्की और सिर्या की जो जमीन है वो क्या भुकम के लिए बहुत सेंसिटिव है अगर सेंसिटिव है तो फिर वहां पर इतनी बड़ी अग्यू कि बड़ा जा है तो इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन की हो रहा है क्या कोई ऐसा भुकम के लिए प्रेंड ली हो सब्सक्राइब जिसमें बड़े की बिल्डिंग जा सकती है ना क्योंकि उत्राखंड में आने वाले समये में बहुत-बड़ा है अबी तो चोटे-चो प्रेशर थोड़ा थोड़ा रिलीज हो जाता है तो यह सोचना ची मुझे लगता है आप लोगों को कि अगर हम कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो किस तरका कंस्ट्रक्शन होना चीए क्या सिमेंट के बड़े-बड़े घरम बनाएं या नहीं बनाएं तो आपके शॉक क्या क्या ह प्रभाकरा कि क्कन्राओं प्रियाक समित्यले ले सििखाता है तो उसको दिखाता है तो इसको प्रभाकर की लगरेंगा रिखरों के तैसके क्राओंगोर मैं बुषलये तो içθη wife ओलेका चाहीं कौना यह अफिर कर है अबी, है कार ग्ता अच्छा लगता है दान्स करना तो बहुत अच्छा लगता है इंटार मैंसे पहले थानी इस मां चैलाइज ऑसका क otras क्का जायरे चैरे आप ख रूखाटो तोanda जगता है क्लासिकल दान्स क्लासिकल दान्स को भी साधे थी पढ़ने का शौक है तो अपनी जो किटाबे हैं इसलिबस की उन्हें आप पढ़ती है या उससे भी इतर आउट आफ जाकर कुछा पढ़ रही हैं तो इसलिबस का ही पढ़ती हु तो अपनी पढ़ती है तो एक्सूम आपको कायड गड़ता है यह पढ़ती हु दो अधरक को पर ऊस्कूल जलता है जसे स्कूल से किता बहुत स्कूल से पता चलता है बाके जिस्टिशन जाते और जसे मुच बा wrap बच पसंदakers पढ़ती हु तो तो अच्छी ची किदाब हो उनका क्लेक्षन आपिपास पड़ा हुगा है आपकी लाइवरी है अच्छी है ना कौन-कौन से नोबल आपने पड़े हैं? नोबल आपने पड़े हैं जैसे फिक्षन में पड़ते हैं तो जैसे हैरी पॉर्टर मुझे बहुत पड़ पड़ रखे हैं अगर नॉन-फिक्षन पड़ती हुप है और बाइवरी पड़ती हुआ तो काफी आप अभी तक पड़ चुकी हैं इतने सीटिंग में आप एक नहीं पड़ती है लिखा भी है कुछ नहीं कोई कविता लिख डालू नहीं बच्पर में लिख थी पोएम्स मुझे में लिखते हैं लगाता है ट्रेंग चेंज हो रहा है पहले से तुक बंदी कविता हैं और उनमें चंद लाई सब का धिहान देना होता था लेकिन पिसले क मुझ दश्रकों से चंद मुक्त कविताओं का चलन बढ़ा है और चंद मुक्त में हम देखते हैं कि समाज के बहुत सारे इस्यूज बढ़े अच्छे से आ जाते हैं क्योंकि आपको उसमें चंद अलंकार की उसमें कम्प्रोमाइज निक करना पड़ता है कि मुझे इस तुख नई जणरेशन के अंदर होने चाहिए कभी आप सोचते हो इस तरह से आज साल अगता है कि अजुकेशन हर किसी के लिए बहुत सरूरी होता है मतलब आपकी वैसे भी आपका माइन बहुत खुलता है एजुकेशन के उससे तो और आजकर बहुत जुरूरी है कि हर को इस भी करदेशन के साल भी कुछ की अठीघन के लिए सब्सक्राइबना खुट्यका एक कर यह उसकै ड बहुत लियाकरा खुप्रण को आजकि व सकथजव करते हैा कि यह घुटेशन को नहीं को यहाई उनके खुब जिए मनें और उनकी घुप सुरूरत बने हाई उनके हल्प सब की हेल बने हर कोई खुश रहे हर किसी को रोटी मिले हर किसे है ना तो लेकिन हमारा देखते हैं कि हम जिस तरह की कॉंपुटुटिव आजकल पढ़ाई हो चुकी है उसमें हम देखते हैं कि लगातार गला कार्ट परती होगी ता एक को पचार आगे जाना है और मतलब करने किसे लिए करें सकते हैं जासि करें कर सकते हैं तो आप जादा पड़न के रही हर के लिए साफ जागुर्ट एमत्स कर सकते हो तो बतलब हर तो इसलिए ज़ आपको बाइलोजी अच्छी लगती है कई बार उमको लगता है कि डॉक्टर हालां कि बहुत कुछ कर सकते हैं मदद है लेकिन गरीब तब कहना उसका खान पान का स्टाइल ही इसा होता है कि डॉक्टर भी उसके ले क्या करेगा कि डॉक्टर उसको बूलेगा कि आपको डिली एक एपल खाना है लेकिन नहीं थापाईगा ना तो कई भर हमा लगता है कि कुछ इस पर पेशे हैं कि हम बहुत बड़ी समासिबा कर सकते हैं हलांकि हम बहुत कुछ कर सकते हैं अगर अपना कम इमानधारी से करें तो सबसे बडी समासिवा वोगी कि हम जिस पत पर हैं उस पत को हम जस्तिफाइ करें अच्छ बहुत अच्छी बात है क्योंकि ढूक्टर्स अप तो भारत जो है इतना कम यहां पर मेडिकल चार्जज होता है न कि बे देश की लोगबी utan पर जो है मेडिकल टूरिजयम अपने इक नई वारड आगया है तो बहर की लोग भी हाँ पर ऑपर सर्जरी कराने के लिए आते हैं क्योंकि घरौप में अमेरिका में भूठ कर जल्दी पाहु पसार रहा है तो अच्छी दॉक्टरों की यहां पर जरूरत है है भहत जादा कोहदा महसुस किया गया है ना तो कोई टाइम डाइम कैसा उपिता आपका क्या कई अपनो वैरानको tra cathedral था दौ सvet मैंने काफी हूग किया एक्स्ट्रा एफॉर्ट स्टा लेते एंड मैंने पेंटिंग करे थी बहुत कोविड के टाइम पर और हम लोग जिस अपने गाउं में गहते जब कोविड हुआ था तो हम लोग दो तीन महीं ने वहाँ थे तो वहाँ भी काफी मज़े किये था सब के साथ तो और क्या बताना चाहोगी अपकी दोस कौन-कौन है आप लोग क्या गॉसिप करते हैं अपने आपस में अपस में फ्रेंड स्कूल में है मेरे एक बेस्ट्रेंड है कृती तो हम दोनों का लाइक हम लोग को स्कूल में बहुत अच्छा रहता है तो हम लोग को जैसे टीचर हमेशा हम दोनों साथ में गुंते हैं तो हमेशा हम दोनों साथ में गुंते हैं एक अच्छा दोस होना कितना जिंदगी को बदल देता है तो स्कूल में जब पढ़ाई में भी बहुत स्ट्रेस हो जाता है तो दोस्तों था पारा उनसा बाते करके भी एक तमन हलका हो जाता ह क्रिती क्रिटी की क्रिटी किया करना चा~! क्रिती करना चाहती है? क्रेती क्रीती डाक्ट मा rise ok अभी हम अंतरास्ति महिला दिवस इस बीच में अभी चल रहा है। कि घषदे करनों फैसे तब है, थैसे लिपल्ते ही नाम कैसे िदिन लिटा है, जैसे अनल्ते मुछ नियु सुछेसिता, को और मोटें क्रृडिट में वगो चुछ कुलेजा एक लिए आप चछीज रहती है, तो यह जिंदगी के हर हिस्से में है घर में हैं, बाहर है, वर्किंग प्लेस पे हैं और उसके लबाब जो हरा है हमारी गर्ल्स के साथ में वेमेंड के साथ में वो मतलब भी बहुत बढ़ा यहीं सब ज़ारी में उद्दा नहीं किया जाता है पिल्कुल तो वो सब चीजें ना हो और हम भी एक इनसान हैं, हमके कोई कोमेडिटी नहीं है, कोई प्रोड़क्ट नहीं है, है ना, और हमरे अंदर भी फीलिंग्स है, यहीं सब जताने के लिए दिन मनाया जाता है, है ना, तो आप एक गल हो, आपको बतौर गल, कभी कोई इस तरह के इसूज आए, कभी दिक्कत के कुछ भी चीज़ होता है, है लिए पुछ भी चीज़ होता है, मैं पुछ झाल अवर की नहीं होता है, यह, तो तरह को bend Plays, के मैं सबस्टीजफे की जो इक नहीं होता है, यह, चीज बॉड़क्शों कि、 नहीं होता है, कि तो तो यह ञeurs गॉतीritis भाढ़़क्श ज जो हमारे ने रूप टीचर भी तो, हमसे गाल्स सरय तो हमसे गाल्स कहिते है तो गर्रागार इस ते हम इस आूई नदीड़ूर कहिए गोगा चैटर है। हमसे पिखना आजकाँ थी तो रहते हैं अवागाल्संचाम करनाओ है, तो आपको पढ़ाई करनी करनी है। मेरी क्लास में बोईज नहीं भी पड़ाई तो चलेगा तो बड़ा वो लगता थे कि आज का टास है जब गोर्स हर फील्ड में आगे रहती है उसमें भी जब कोई असी बात करता तो अच्छा नहीं लगता इसलिए हम इस दियोज को बड़ाई बना दिया और लोग उसी को मानते हैं इसलिए हम इस दियोज को बड़ाना नहीं होना चाहिए हम बात करें कि आज क्या इस्यूज है महिला के है ना जो फिमिनेजिम है फिमिनेजिम के बहुत सारी वेप्स रही है तो अभी हम थर्ड या फोर्थ वेप्स में है और पहली वेप्स अब आई थी जब वोटिंग राइट्स के लिए बोला गया था को पता है फ्रांस जब में 1789 में वहां रेवलेशन हो गए थी लेकिन वहां पर महिलाओं को वोट डालने का अधिकार कम मिला मालू मैं हमारी आजादी सिठीक एक साल पहले 1946 को वहां महिलाओं को नाग्रिक पासर बीथा है है उनको दुक्स पर्ण को टीजन है तो इस बबहुत बड़ा दिन होता है हमारी और बहुत महिलाओं प्रांस में उप पो नाम नाम से कोई महिला थी उन्हीं को फासी की सजुत दे दी थी कियोंकि वह इंत्राइट्स के लि तो फांसी तक में हमारी महिलाइं गई हैं, है ना, तो जब हम वोट डालने जाते हैं, तो हमें याद करना चाहिए उन लोगों को, कि हमा इस इस वोटिंग राइट के लिए किसी ने फांसी भी खाई है, है ना, आप हो गए हैं बाले गवी, वोट देने हैं, अभी नहीं है, तो उमीद करते हैं कि जब भी आप वोट डालने जाएं, तो हमारी उन जरूर महिलाओं को जरूर याद करें हैं, और अपने आसपास सब को बताएं, कि ये दिवस ऐसी कोई खरात्मन ही मिला हमे कि कि किसी ने बीक में दे दिया है, तो इसका पीछे बहुत श्रगल रहा है, और हर वेप, पहली वेप तो वोटिंग राइट को लेकर थी, उसके बाद सेकंड वेप आई, फिर और इस्यूच को लेकर आया, दहे जहतिया थी, कई तरह की चीज़ें होती थी, उसके बाद थर्ड वेप आई, आज हम लेस्बियन के राइट की बात कर रहे हैं, आज तो हमारी इसनलर्स के लिए, हमारी यूद के लिए को एक लिए मेसेज हो, कि मतला संगतो है, बहुत है किंगयो तो वे हमें रिघा आपको डर लगा, कभी आपको डर बहुंस ने को अम चाहि राध हो आपके कड़रानी कर देख के लिज़ारे रात और बहुना, लीज़ी आ आपको छिए क pea जिन उनर ग। हमाती है। यस में और रोयस को बना है हो सब्सक्ताएं कि आपको लगता है। परेंट्स आपना मासके लिप दो सब्सक्राइब करने एक के जगा कुछम बच्छों के रिस्पेक्ट कुछ के इस GP ÇİS अभिछ पर दोजों के परेंट्स को उने संझाना पड़ें पिल्कुल आपको यादे निर्भया का जाता है कि सेल्ट डिफेंस आना चाहिए हाँ बट उसके जगर जगर बोईस के पैरंट्स उनको सिखाते बच्छपन से कैसे दूसरों की रिस्पेक्ट करें और सेल्फ टेश करें तो हर आजकल डांस का भी बहुत ट्रेंड हो रहा है बहुत लड़किया डांस करती है लेकि मुझे लगता है कि सेल्फ डिफेंस का भी एक नेसेसिटी कोर्स होना चाहिए हाँ है ना स्कूल मोहना चाहिए आपको बॉक्सिंग आएं कराटे आएं थोड़ा नियुनतम अपनी इस तरह के नियम हम लोग बनाएंगे मिल तो बहुत अच्छा लगा नियुक्स का हमारा एक प्रोग्राम है कुछ कहती है किताब है अगर आपको लगे किताब बहुत अच्छी है मुझे सब के साथ सेयर करनी चाहिए तो आप अपने घर से मुबाइल पकड़ना एक चूटी प्रोग्राम को सुन रहे हैं तो अपना फीड़बक जरूर दीजीगा और अगर आप लोग भी आना चाहते हैं रेडियो में आपका बहुत स्वागत है इसी के साथ अपने रेडियो मित्र सुनीता भासकर को दीजे इजाजत नमस्कार